हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं React Native Firebase real time chat. ठीक है, तो real time chat हम बनाने वाले हैं firestore डेटाबेस की हेल्प से। ठीक है, जिसमें हम real time chat करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन पे दो यूज़र हैं। ठीक है, मैंने एक रियल डिवाइस ले रखी है और एक है इमुलेटर। ठीक है, तो जब भी आप यहाँ देखोगे, यहाँ साइड में डेटाबेस में देखते हैं तो यहाँ यूजर्स, पोस्ट और टोकन्स नाम का कलेक्शन है, बट यहाँ पे कोई चैट नाम का कलेक्शन नहीं है। तो जब भी हम यहाँ से मैसेज स्टार्ट करेंगे, यहाँ चैट नाम का कलेक्शन बनेगा और उसके अंदर दोनों यूजर्स के मैसेजेस दिखाई देंगे। ठीक है, तो इसे ट्राई करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं अपने वाले से एक मैसेज भेजता हूँ इस यूज़र को। देखते हो रियल टाइम में यहाँ पे हेलो आ गया, टाइम भी देख सकते हो नौ बत्तीस, नौ बत्तीस में मैंने यहाँ से भेजा। ठीक है, और जब पहला मैसेज आ गया तो हम क्या करते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं फायरबेस को, और यहाँ देखते हैं कि चैट नाम का हमारा कलेक्शन बना या नहीं बना। ठीक है, तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ चैट नाम का कलेक्शन बन गया है और उसके अंदर मैसेजेस, मैसेजेस में जो भी ये लिस्ट बनी इसके अंदर यहाँ देखते हैं हमारे पास एक मैसेज आया है, ये हेलो। ठीक है, टाइम भी नौ बत्तीस जो यहाँ पे है। ठीक, मैंने क्या करा, अब मैं रिप्लाई करता हूँ हेलो how are you. ठीक है, जैसे यहाँ भेजा यहाँ पे आ गया हेलो how are you नौ बत्तीस। ठीक, और यहाँ पे भी दूसरा मैसेज जनरेट हो गया। अगर हम इसे ओपन करके देखेंगे हेलो how are you. ठीक, तो I am fine. Okay, तो यहाँ देखेंगे यहाँ पे भी चेंजेस हुआ, थर्ड मैसेज आ गया I am fine. ठीक है, okay, how like what about you. ठीक, देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट uh, काम कर रहा है। What about you, यहाँ पे बिल्कुल real time chat हो रही है, यहाँ पे भी आ गया और यहाँ पे भी देख सकते हो। I think four कौन सा मैसेज यहाँ पे, यहाँ पे क्या है देखो hello how are you and I think ये वाला होगा what about you. ठीक है, तो मैसेज बिल्कुल अच्छे से सिंक हो रहे हैं डेटाबेस के अंदर और यहाँ पे भी रियल टाइम दिख रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ हम करने वाले हैं इस सीरीज़ के अंदर। ये एक छोटी सी सीरीज है जो React Native social app series का ही पार्ट है, बट चैट के अंदर हम दो से तीन वीडियो बनाने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, सारे वीडियोस को पूरा देखना और अच्छे से देख के इम्प्लीमेंट करना। ठीक है, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में या फिर इस चैट को बनाने में काफ़ी एफर्ट्स लगे हैं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को subscribe करना और बेल आइकन भी दबाना है। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो लाइक जो सीरीज होने वाली है मैं उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। चार स्टेप में होगी। पहले हम gifted chat को इम्प्लीमेंट करेंगे। ये हम यूज़ कर रहे हैं लाइब्रेरी gifted chat. ठीक है, ये यूआई के लिए। तो gifted chat को पहले इम्प्लीमेंट करेंगे, फिर उसके बाद हम चैट स्टार्ट करेंगे, कन्वर्सेशन स्टार्ट। जब किसी यूज़र के पास हम जाते हैं तो पहला मैसेज भेजते हैं तो वो यूज़र हमारी चैट लिस्ट में दिखने लग जाता है, वो चीज़ करेंगे। Then chat implement करेंगे लाइव। ठीक है, उसके बाद लाइव चैट। ये तीन से चार वीडियो होने वाले हैं, तो चारों वीडियो को अच्छे से देखना। ठीक है, तो बाकी लाइक कोड स्टार्ट करते हैं। पहले इस वीडियो के अंदर हम gifted chat को सेटअप करते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल चलते हैं अपने कोड की तरफ। और मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पे एक न्यू स्क्रीन ले रखी है, बिल्कुल न्यू स्क्रीन, जहाँ न्यू मैसेजेस करके है, ठीक है। वो स्क्रीन आप देखोगे तो कहाँ से मिलेगी आपको, लाइक यहाँ पे चलते हैं, ठीक है। और यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ से मुझे दिखाई देगी ये वाली स्क्रीन। हम यहाँ से चलते हैं, यहाँ जाते हैं मेरी फॉलोइंग में, और मैं यहाँ से जाके क्लिक करता हूँ तो देखो न्यू मैसेजेस करके ये स्क्रीन आ गई। ये स्क्रीन है, इसी स्क्रीन के अंदर हम सारा कोड करने वाले हैं, लाइक चैट वगैरह हम इसी के अंदर बनाने वाले। ये एक न्यू स्क्रीन है। अब बात करते हैं, हमें सबसे पहले gifted screen like sorry gifted chat को हमें इम्प्लीमेंट करना है, तो उसकी लाइब्रेरी एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। तो ये लाइब्रेरी है उसकी, आपको इंस्टॉल करना होगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। इसमें इंस्टॉल करने में कोई लाइक दिक्कत नहीं आएगी आपको, जस्ट आपको इसकी साइट पे जाना है, React Native Gifted Chat, और यहाँ जाके आपको यार्न या एनपीएम का यूज़ करके इंस्टॉल कर लेना है। ये वाली यूआरएल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाके क्लिक करके आप ये वाली लाइब्रेरी आपको इंस्टॉल करना है। जैसे इंस्टॉल करोगे आगे का काम स्टार्ट होता है मेरा, जहाँ पे मैं बताऊँगा कि कैसे इसे यूज़ करना है, ठीक है। तो मान लो आपने gifted chat को इंस्टॉल कर लिया, पहली चीज़ आती है यहाँ पे इंपोर्ट gifted chat from ये, ठीक, ये आ गया। हमने क्या करा, gifted chat को इसका कोड हम क्या करते हैं यहीं से यूज़ करते हैं, सीधा उठा लेते हैं, जब उसने दिया हुआ है तो क्यों ना यूज़ किया जाए, ठीक है। तो इसने देखो ये दिया हुआ है gifted chat, हम क्या करेंगे ये उठाएंगे, बट ये अभी आप देखोगे इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, इसका ऑन सेंड मैसेज और मैसेजेस, ठीक है। तो ये भी उठा लो, ये पूरा ही उठा लो इतना, ये आपको सेम आपको यूज़ करना पड़ेगा। बस हम क्या करेंगे इसमें से फालतू कोड है वो हटाएंगे और कस्टमाइज़ करेंगे अपने किसके हिसाब से, फायरबेस के हिसाब से। ये तो लोकल अभी इसने जो डाल रखा है ये लोकल जस्ट मैसेज दिखा रहा है, मतलब ये सिर्फ अपने स्टेट के अंदर दिखा रहा है, ठीक है। तो फ़िलहाल हम क्या करने वाले हैं, मैसेजेस इस तरीके से मैं पास करने वाला हूँ, और ये वो वाले मैसेजेस नहीं है, तो मैसेज एरे मान लो फ़िलहाल, ठीक। और यहाँ मान लो मैसेज एरे इस तरीके से, और ये हटा देते हैं। मैंने यूज़ कॉल बैक को हटा दिया, कोई दिक्कत नहीं, बिना यूज़ कॉल बैक के हम यूज़ करने वाले हैं। यूज स्टेट को हम इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। और यहाँ क्या करना पड़ेगा हमें, स्टाइल फ्लेक्स देना पड़ेगा क्योंकि gifted chat दिखेगी नहीं फिर अगर हम साइज नहीं देंगे तो, ठीक। और इसको करते हैं सेव और देखते हैं ये आ गया, ठीक है। ये एक डिफ़ॉल्ट है। आप बोल रहे हो हेलो डेवलपर मैसेज कहाँ से आ रहा है, तो ये देखो यहाँ यूज इफेक्ट में इसने ये मैसेजेस का जो हमने स्टेट लिया उसके अंदर एक इसने डिफ़ॉल्ट में पहले ही एक डाल रखा है, हेलो डेवलपर आईडी ये है, यूज़र आईडी दो है, रिएक्ट नेटिव वगैरह वगैरह ये दे रखा, ठीक है। ये सब चीज़ें हम हटा देंगे जब हम अपनी चैट को इम्प्लीमेंट करेंगे। अभी तो सिर्फ हम इसका डेमो देख रहे हैं। अभी आप देखो जब भी इस पर कोई मैसेज करोगे ना तो ये यहाँ पे ऐड हो रहा है। ये ऐड कहाँ हो रहा है, जब हम ऑन सेंड कर रहे हैं तो जो भी हमारा यहाँ स्टेट ले रखा है मैसेजेस का उसके अंदर ये पुश कर दे रहा है, gifted chat अपेंड कर दे रहा है। ये इसका लॉजिक है, ये लॉजिक हम हटा देंगे, ठीक है। मतलब ये लॉजिक हम यहाँ पे लगाएंगे लोकल दिखाने के लिए, बट अपना डेटाबेस के साथ लगाएंगे। तो ये सारी चीज़ चेंज होने वाली है। फिलहाल हम सिर्फ इसको इम्प्लीमेंट करके देख रहे हैं कि हाँ gifted chat चल रही है सही या नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़। यहाँ देखो हम अपने हिसाब से इसका कलर चेंज कर लेते हैं gifted chat का, है ना। तो यहाँ पे एक रेंडर बबल करके आता है, ठीक है। ये क्या पास करता है, प्रॉप्स, प्रॉप्स पास करता है। हम रिटर्न क्या करेंगे, रिटर्न बबल करके इसके अंदर gifted chat के अंदर एक वो आता है, ठीक है। और इम्प्लीमेंट कर लिया, कंपोनेंट आता है gifted chat का, है ना, प्रॉप्स। अब बात करते हैं इसके अंदर एक रेंडर सॉरी रैप स्टाइल आता है, ठीक। इसके अंदर क्या है, राइट, राइट का मतलब ये वाला राइट वाला मैसेज और लेफ्ट वाला मैसेज। तो हम राइट वाले को चेंज कर रहे हैं कलर अपनी थीम के हिसाब से। तो यहाँ चेंज कैसे कर सकते हैं, ऐसे करेंगे बैकग्राउंड कलर, मेरा जो ऐप है ये ऐप का जो थीम है वो ऑरेंज है। एक बार मैसेज दोबारा से सेंड करते हैं क्योंकि ये लोकल मैसेज है, जस्ट एरे के अंदर पुश हो रहा है, तो ये इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा मैसेज दिखेगा, ठीक। और यहाँ देखो इसको बैकग्राउंड कलर अगर वाइट कर देंगे ना तो ये जो सामने वाले का मैसेज आ रहा है ना वो भी ग्रे कलर का बैकग्राउंड में दिखेगा। अभी नहीं दिख रहा था, अब दिखेगा, ठीक है। अब मान लो मैंने अपना मैसेज कर दिया, आ, कुछ भी लिख दिया, ये देखो लिखा और देखो इसका ग्रे दिख रहा है, है ना। तो ये तो हो गया gifted chat का जो भी हमें सेटिंग करनी थी नॉर्मल सी वो, ठीक है, ये हो गई। अब बात करते हैं भाई, फ़िलहाल तो मतलब ये हो गया gifted chat को हमने इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। अब हम समझने वाले हैं कुछ लॉजिक, ठीक है। अगला लॉजिक क्या समझने वाले हैं भाई, मान लो आपके पास दो आईडी हैं, ठीक है। अभी जो कन्वर्सेशन स्टार्ट करने वाला सीन है ना वो हम करेंगे। पहले हम क्या करते हैं, चैट को इम्प्लीमेंट करते हैं और उसके बाद हम उसे डायनेमिक कर देंगे। अभी क्या हम स्टैटिक बनाते हैं, स्टैटिक मतलब समझ रहे हो, दो आईडी हमारे पास होंगी, एक सामने वाले यूज़र और मेरी। दो आईडी मेरे पास हैं क्योंकि जब भी मैं इस स्क्रीन पे आ रहा हूँ तो मुझे किसी एक यूज़र की लाइक स्क्रीन से ही आ रहा ना। यहाँ से देखो, अबे यार आपको दिखाता हूँ कहाँ से मैं कहाँ से आया था, यहाँ से आया था ना, कबीर वाले इस चैट पे बटन पे क्लिक करके यहीं तो आया था ना। तो मैं कबीर की आईडी भेजूंगा, अपनी भी आईडी भेजूंगा, तो मेरे पास क्या क्या चीज़ें हैं, सामने वाले यूज़र की आईडी है, उसका नाम है, उसकी प्रोफाइल पिक्चर है और मेरी यूज़र आईडी है। ये डेटा हमारे पास है। तो हम क्या कर सकते हैं, उन स्टैटिक आईडीज़ को यूज़ करके पहले अपने और कबीर के बीच में एक चैट स्टार्ट कर सकता हूँ और उससे कंटिन्यू कर सकता हूँ। जैसे ही वो फ्लो बनेगा हम उसको डायनेमिक कर देंगे। कैसे, किसी भी यूज़र पे क्लिक करो, उसकी आईडी यूज़ करो, डायनेमिक हो जाएगा। बस स्टार्ट कन्वर्सेशन वाला लॉजिक हम इसके बाद देखेंगे, जिससे आप कंफ्यूज ना हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो स्टार्ट कन्वर्सेशन वाला यूज नहीं कर रहे हैं, कुछ और तरीके से यूज़ कर रहे हैं, तो वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं सिर्फ इस वीडियो वाले को, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे हम, वो हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या, मान लो मैंने यहाँ पे सेंड पे क्लिक करा, मेरे पास मैसेज एरे आया। ये मैसेज एरे जो यहाँ पे ऑन सेंड बटन पे क्लिक हो रहा है, इस पे आ रहा है। और ये मैसेजेस अकेला मैसेज नहीं है, इसके अंदर इसके अंदर बहुत सारा डेटा है, टाइम है, आईडी है यूज़र की जो ये खुद जनरेट कर रहा है। देखो यहाँ पे ना यूज़र आईडी, इस यूज़र आईडी को क्या करेंगे, अगर मैं मैसेज सामने वाला भेज रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे अपनी आईडी डालनी होगी ना, तो वो कैसे आएगी, रूट, I think यार रूट मैंने ले नहीं रखा ना, const route equals to u route, ये मैंने ले लिया यूज़ रूट, और यहाँ पे मैं अपनी आईडी निकाल सकता हूँ यहाँ से। कैसे, मैं भेज रहा हूँ ना, तो route params dot data dot my ID, ठीक है। ये तो होगी मेरी आईडी। अब यार हम क्या करेंगे ना, इस डेटा को जो ये मैसेज एरे आ रहा है इसको थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के अपने फायरबेस के हिसाब से बनाते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक एमएसजी लूँगा, मतलब मैसेज, और इस एरे का जो जीरो, क्योंकि ये जो एरे आता है ना ये सिर्फ एक ही आइटम आता है इसमें। अच्छा इसको एक काम करते हैं, एक बार तोड़ के आपको मैं डेटा का फॉर्मेट दिखा देता हूँ क्या आ रहा है। मैसेज एरे को मैं प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है।
ठीक, इसको हम एक बार फॉर्मेट करके और यहाँ पे हम लोग ओपन कर लेते हैं अपना ये। और मान लो मैंने कुछ भी टाइप किया और मैंने क्लिक कर दिया, देखो ये एक सिंगल आइटम का एरे आ रहा है, हमेशा सिंगल आइटम का एरे आ रहा है, ठीक है। हमें क्या करना है, इसको जीरो वाला लेना है, सिंगल आइटम है तो जीरो ही लेंगे ना। तो हम क्या करेंगे, const M S G equals to message array का जीरो। यहाँ तक समझ में आ गया। मैं क्या करूँगा, अपनी जो मैसेज हम फायरबेस पे भेजने वाले हैं जो मैसेज, उसका फॉर्मेट बनाते हैं। तो my M S G equals to ये, इसमें क्या करेंगे, पहले हम स्प्रेड करेंगे जो ये मैसेज में आ रहा है, मैसेज एरे के अंदर जो पहला आइटम आ रहा है ये वाला, हमें ये सारा डेटा तो चाहिए जिसके अंदर क्या क्या है, आईडी है, क्रिएटेड एड है, यूज़र है, टेक्स्ट क्या क्या आ रहा है मैसेज, ये सारी चीज़ें चाहिए। और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ हम ऐड करेंगे। वो ऐड कैसे करते हैं, मान लो ये मैंने ऑब्जेक्ट बनाया, जिस ऑब्जेक्ट के अंदर मैंने ये स्प्रेड कर लिया कि भाई इसके तो मुझे डिफ़ॉल्ट वाले जो है वो चाहिए और कुछ एक्स्ट्रा, जैसे मान लो सेंडर आईडी, ठीक है, सेंडर आईडी, सेंडर आईडी में क्या भेजेंगे, मतलब मैं सेंडर हूँ ना, तो मैं सेंड कर रहा हूँ ना, तो मैं अपनी आईडी यहाँ कॉपी कर लूँगा, ये वाली माई आईडी, एक R E C E I V E R receiver I D, receiver I D में कौन सी आईडी आएगी, सामने वाले की आईडी। तो उसको मैं क्या करूँगा, जो मैंने कॉपी किया उसमें मैं इसमें यूज़र आईडी लगाऊंगा। ये तो बन गया एक फॉर्मेट माई मैसेज का, वो कहाँ पास कर दूंगा मैं, यहाँ पे, ठीक है। अभी तक कोई दिक्कत नहीं। अब बात करते हैं यार, मान लो मेरे पास एक आईडी है, यूनिक आईडी, ठीक है, यूनिक आईडी। अब मैं क्या करूँगा, मैसेज स्टार्ट करता हूँ। जब भी मैं ऑन सेंड पे करूँगा, अभी देखो मैसेज जाएगा, जा रहा है ना, बट ये यही है ना, ये ऐप के अंदर ही है, यहाँ नहीं आ रहा, यहाँ नहीं आएगा। यहाँ पे एक बार हम देखो इसको चैट को डिलीट कर देना, चैट को हमने डिलीट कर दिया तो यहाँ तो ही ना आ रहा है। अभी मैंने firestore का तो कुछ कोड लिखा नहीं है, तो वो हम करने वाले कैसे करेंगे, यहाँ हम लेंगे firestore। अब देखें firestore को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, फ्रॉम firestore, ठीक है। मैं firestore को यहाँ कॉल करा मैंने, डॉट कलेक्शन, कलेक्शन क्या बनेगा, चैट्स, चैट्स नाम का बना रहा हूँ ना, चैट्स डॉट डॉक, डॉक के अंदर कौन सी आईडी होगी, मेरी आईडी है ना, तो मेरी आईडी डॉक के अंदर होगी, तो मेरी आईडी क्या होगी, ये मैंने कॉपी करा ना, माई आईडी, ठीक, डॉट कलेक्शन मैसेजेस, ठीक, डॉट ऐड, ऐड के अंदर क्या ऐड करेंगे हम, जो ये माई मैसेज आ रहा था ना भाई ये, उसके बाद एक क्रिएटेड एट एक्स्ट्रा ऐड करेंगे और इस क्रिएटेड ऐड में क्या होगा, मतलब ये ऐसे चेंज करेंगे, ऑलरेडी है क्रिएटेड ऐड, आप यहाँ देखोगे तो यहाँ मिल जाएगा ऑलरेडी क्रिएटेड ऐड यहाँ रहा, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा अपने फॉर्मेट में करेंगे, इसको क्या करेंगे न्यू डेट, ठीक, इस तरीके से। अच्छा, यहाँ पे अपनी आईडी ना करके मैं क्या करता हूँ, एक कॉमन आईडी देता हूँ, मान लो one two three four five six seven eight nine. अभी के लिए तो हम डायनेमिक बना रहे हैं ना, ठीक है, ये मैंने दे दी। अब हम क्या करने वाले हैं, एक मैसेज भेज के देख लेते हैं। ये मैसेज यहाँ आ गया है, अब हम इसे एक बार रिफ्रेश करते हैं, यहाँ देखते हैं चैट नाम का कुछ बना क्या। अगर चैट नाम का बना है तो उसके अंदर जो हमने मैसेज भेजा वो होना चाहिए, है ना। तो यहाँ देखो चैट्स नाम का एक बना है, ठीक है, चैट्स नाम का एक बना है, उसके अंदर ये वन टू थ्री फोर हमने जो आईडी दी थी देखो यहाँ पे, ठीक है, और उसके अंदर मैसेजेस, और मैसेजेस के अंदर ये आइटम आया, उसके अंदर हमने जो भी लिखा ये, ठीक, ऐप में देखो है ना सेम, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे आईडी हो गई, ये मेरी आईडी हो गई, अब मेरी आईडी है ये, और ये देखो मेरी आईडी और मेरी आईडी सेम है ना, क्योंकि सेंडर मैं ही हूँ, और ये रिसीवर की हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब बात करते हैं सामने वाला बंदा भी इसका रिप्लाई कैसे करेगा, उसे भी रिप्लाई करना होगा ना। तो मैं अपने फ़ोन के अंदर जो मैंने लॉगिन कर रखा है इसको ओपन करते हैं, यहाँ है, ठीक, मैं यहाँ हूँ और मैंने यहाँ गौरव पे गया, मैं भी करता हूँ एक मैसेज और देखते हैं कि एक ही मैसेज जनरेट होने चाहिए। यहाँ देखो दूसरा जनरेट हो गया, पर आईडी जो है ना वो एक ही है इसके अंदर ही। यही हमें चाहिए कि दो यूज़र जो हैं एक दूसरे को जानते हैं, वो इसकी जो आईडी मेन एक ही जनरेट होनी चाहिए, बस मैसेजेस के अंदर आइटम बढ़ने चाहिए, है ना। तो यहाँ देखो, अगर आप देखोगे तो ये दूसरा मैसेज जो मैंने भेजा वो जी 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 आ गया। अब मैं क्या करूँगा, इस फॉर जो ये वाला डॉक्यूमेंट है इसको मैं गेट करूँगा और दोनों के बीच में दिखाऊँगा, तभी तो पता चलेगा। अभी तो मैसेजेस ऐसे आ रहे हैं ना, उसके लिए हमें क्या करना होगा भाई, क्या करना होगा, यहाँ देखो यूज फैक्ट हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और उसके अंदर सेट मैसेजेस यूज़ कर रहे हैं। सेट मैसेजेस अभी क्या है, कुछ नहीं है ना, इसको हटा देते हैं, सेट मैसेज को हटा देते हैं, ठीक। हम मैसेज को गेट करेंगे लाइव, है ना, लाइव गेट करने वाले हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे firestore ले लिया मैंने, const query snapshot equals to firestore dot collection, collection में चैट्स डॉट डॉक, डॉक के अंदर one two three four five six seven eight nine, ठीक है, यही है ना, डॉट कलेक्शन मैसेजेस, मैसेजेस, ठीक है, okay, messages dot order by, order by किसके बेस पे, क्रिएटेड एट, और यहाँ पे हमें क्या देना होगा, उसका तरीका डिसेंडिंग में, ठीक है। ये हमने गेट करा लिया। अब मुझे क्या मिल गया, क्वेरी स्नैपशॉट मिल गया। क्वेरी स्नैपशॉट डॉट, इसको क्या कर सकते हैं, ऑन स्नैपशॉट, जिससे हमें डेटा मिलता रहे। और इसको हम क्या ले लेंगे, स्नैपशॉट, इस तरीके से, ठीक है, इतने तक तो ठीक है, स्नैपशॉट मिल गया, ठीक। ये क्या करेगा, ये स्नैपशॉट हमें यहाँ पे एक कॉन्स्ट ऑल मैसेजेस करके हम ले ले रहे हैं, जो ऑल मैसेजेस वो किसके अंदर आएंगी, स्नैपशॉट, स्नैपशॉट डॉट डेटा, इसके अंदर। अब मैं क्या करूँगा, इस ऑल मैसेजेस को, ऑल मैसेजेस यहाँ रिटर्न करने वाला हूँ, क्या नहीं, थोड़ी सी हेल्प लेनी पड़ेगी।
Use effect, use effect में order by snapshot all messages, okay query snapshot dot doc, यहाँ पे हम इसको क्या करें, आइटरेट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेरी स्नैपशॉट का डॉक्स डॉट मैप और डॉक स्नैप ले लिया, ठीक। तो यहाँ पे हम एक बार समझ लेते हैं, मैं भूल गया। तो ये जो आया तो ये ठीक है, एक बार कंट्रोल जेड कर लेते हैं इसको। All messages snapshot dot docs map I snap, ठीक, रिटर्न स्नैप, इसको फिर से हम इसको थोड़ा सा क्या करेंगे, स्नैप डॉट डेटा, डेटा निकालेंगे, बट इसकी कुछ चीज़ चेंज करेंगे हम। कैसे, जो हमें क्रिएटेड एड हम चेंज कर रहे थे ना, क्रिएटेड एड, वो यहाँ पे चेंज करेंगे, न्यू डेट, अरे इसको बस ना सेव करना है, ठीक है ना, सेव करेंगे तो इस ऑल मैसेजेस के अंदर सेव हो जा भाई, ऑल मैसेजेस के अंदर क्या सारे मैसेज आ जाएंगे। और मैं क्या करूँगा, सेट मैसेजेस के अंदर ऑल मैसेज को क्या कर दूंगा, सेट, ठीक। अब क्या करते हैं, एक बार देखते हैं, इसे सेव कर लिया ना, हम अपनी स्क्रीन को रन करते हैं भाई। वैसे तो पहले से ही आने लग गया, ठीक है। यहाँ पे अपनी स्क्रीन, दूसरी वाली स्क्रीन को शेयर करता हूँ, देखो यहाँ पे पहले से ही आने लग गया। अब मैं एक और मैसेज भेजता हूँ, हाय हाय। अभी का यार थोड़ा सा कहाँ जा रहा है ये, उल्टा सीधा जा रहा है, है ना। हेलो क्यों जा रहा है ये बताता हूँ हम। यहाँ पे मैं क्या करना पड़ेगा, जब हम सेव कर रहे हैं तो यहाँ न्यू डेट नहीं सेव करनी है, यहाँ पे मैं क्या करना है, जो फायरबेस का सर्वर टाइम है ना वो लेना है। तो वो कैसे लेंगे, firestore dot field value dot data dot created at dot stamp, अरे कहीं तो टाइम दिख जा, मुझे कॉपी करना पड़ेगा एग्जैक्ट, मुझे आ, आ भी नहीं रहा है वो एकदम से। Firestore dot field value server time ये है, ठीक है। मैं ये कॉपी कर लेता हूँ, ये लाइन कुछ नहीं है, ये आपको मिल जाएगा, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। देखो firestore लिया, उसका फील्ड वैल्यू से लेके सर्वर टाइम स्टैम्प निकाल लिया, ठीक, ये है। अब हम इसको दोबारा से जब हम एक बार दोबारा से फिर हम मैसेज भेज के देखते हैं, अब हम देखेंगे कि मैसेज सही से आ रहा है कि नहीं। हेलो, अभी के अभी, ओके, एक काम करते हैं, पहले सारी चैट को डिलीट करते हैं। शायद हमने पहले जो टाइम भेजा ना उसके वजह से हो सकता है टाइम थोड़ा सा गड़बड़ हो, तो हम क्या करते हैं दोबारा से एक बार चैट को डिलीट कर देते हैं और अब यहाँ से न्यू चैट स्टार्ट कर देते हैं। हेलो हेलो, इसने भेजा हेलो तो मैं भी हेलो भेजता हूँ। हेलो, ठीक है, नौ छप्पन, हाउ आर यू, ठीक, perfect, I am fine, I am fine, I am fine, how are you, okay मैंने पूछा था तो आई एम फाइन, तो मैं लिख रहा हूँ हाउ आर यू, तो मैसेज भेजा तो मैंने लिखा आई एम ऑल्सो फाइन। तो अभी आप देख सकते हो स्टैटिक आईडी, स्टैटिक आईडी कौन सी थी भाई, जो मैंने वन से लेके नाइन तक ली थी, वही जो स्टैटिक आईडी ना, उस आईडी को मैं डायनेमिक करना होगा। तो हमें यहाँ पे देख सकते हैं, हम यहाँ पे जो ये स्टैटिक आईडी आ रही है, इस स्टैटिक आईडी को हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डायनेमिक करेंगे, जिससे हम किसी भी यूज़र से, कोई भी लाइक लिस्ट के अंदर बहुत सारे यूज़र्स होते हैं, किसी भी यूज़र से डायनेमिकली चैट कर सकें। अभी तक तो हमने इसे स्टैटिकली डाला था कोड के अंदर, ठीक है, यहाँ देख सकते हो ये डॉक आईडी, तो इसको डायनेमिक करेंगे, ठीक है, तो वो कैसे करेंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। बट फिलहाल के लिए आप देख सकते हो चैट जो है वो रियल टाइम हो रही है ना, तो ये एक लाइक फर्स्ट स्टेप है हमारा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इसका आगे का कंटिन्यू करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो अभी कभी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ।